झील सी नीली आंखों वाली खूबसूरत एक्ट्रेस Aishwarya Rai आज एक नवंबर को अपना तैंतालीसवां जन्मदिन मनाने जा रही हैं। इस मौके पर उनकी खूबसूरत जिंदगी के कुछ मजेदार किस्सों का जिक्र ना हो तो नाफरमानी होगी। Aishwarya Rai की जिंदगी पर लिखी गई किताब हॉल ऑफ फेम में उनके बारे में बताई गई कुछ खास बातें हाजिर हैं उनके फैंस के लिए। मिलियन डॉलर स्माइल वाली इस ब्यूटी ने पहली एड फिल्म तब की थी जब वह नौवीं में पढ़ती थी। Aishwarya की एड एक पेंसिल कंपनी के लिए थी। Aishwarya पढ़ाई में बहुत अच्छी थी। उन्होंने बारहवीं कक्षा में केमिस्ट्री सब्जेक्ट में सौ में से सत्तानवे अंक हासिल किए थे। हिट फिल्म हम दिल दे चुके सनम के एक शॉट में Aishwarya Rai ने कई मिर्चियां खाई थीं ताकि वह ये शॉट परफेक्शन से दे सकें। इस किताब में इस बात का भी जिक्र किया गया था कि Aishwarya बचपन में जब भी राशन और सब्जी तरकारी लाने मार्केट जाती थीं तो वह अक्सर बार्गेन किया करती थी। Aishwarya का निकनेम एशु है और एशु को ज्वेलरी से ज्यादा घड़ियां कलेक्ट करने का शौक है। Aishwarya को करण जौहर की फिल्म कुछ कुछ होता में रानी का रोल ऑफर हुआ था और राजा हिंदुस्तानी में उन्हें करिश्मा का रोल ऑफर किया गया था। कान फिल्म फेस्टिवल में ज्यूरी में शामिल होने वाली Aishwarya Rai पहली इंडियन एक्ट्रेस थी। Aishwarya Rai के Salman khan के साथ अफेयर के खूब चर्चे रहे थे। उस दौरान Aishwarya ने सुपरस्टार कमल हासन की अभय नाम की फिल्म छोड़ दी थी। इसकी वजह सलमान बताए जाते हैं। फिल्म में किसिंग सीन था सलमान जिसके सख्त खिलाफ थे, इसलिए Aishwarya Rai को फिल्म से बाहर आना पड़ा था।